Hello friends, welcome to my YouTube channel AIS education. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो भी स्टूडेंट्स IGNOU में कैंसलेशन ऑफ एडमिशन प्रोसीड करना चाहते हैं तो उनके लिए क्या प्रोसेस है एडमिशन कैंसिल करने का, कैसे फीस रिफंड होती है, कितनी फीस कितने दिन तक रिफंड होती है। इसके अलावा अगर किसी तरह किसी कारण से आपका ऑटोमेटिक एडमिशन IGNOU ने कैंसिल कर दिया है तो फीस रिफंड आपको कैसे, कब और कितनी मिलेगी। कंप्लीट डिटेल्स के लिए IGNOU ने 2023 में कुछ नए रूल्स लागू किए हैं और उसका डिटेल्ड ऑफिशियल नोटिफिकेशन आपको दिखाता हूं। उससे पहले आपने देखा होगा कि ऑफिशियल वेबसाइट पे जब आप लॉगिन करते हैं तो कैंसिल एडमिशन का एक ऑप्शन आता है, लेकिन ये इनेबल यानी कि एक्टिव नहीं है। तो एडमिशन कैंसिलेशन कैसे प्रोसीड करना है ये भी बात करेंगे। तो कंप्लीट स्टेप्स आपको दिखाने वाला हूँ, बहुत इन्फॉर्मेटिव सेशन है, लास्ट तक जरूर बने रहे। तो सबसे पहले 16 फरवरी 2023 की डेट में IGNOU ने ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया है कि IGNOU के नए रूल्स फीस रिफंड पॉलिसी के जारी किए गए हैं। ये अगले आदेश तक जारी रहेंगे, मतलब कोई अगला नया मॉडिफिकेशन का नोटिफिकेशन नहीं आता है तब तक ये रूल्स लागू रहेंगे। तो सबसे पहला ग्राउंड्स ऑफ रिफंड क्या है। सबसे पहले अगर आपने एक कोर्स के लिए एक सेशन में एक से ज़्यादा बार पेमेंट कर दी है तो आपकी सिर्फ एक कोर्स की फीस रख के बाकी सभी रिफंड कर दी जाएगी। इसके अलावा सेकंड लिखा है कि अगर आपने दो कोर्स में एडमिशन के लिए अप्लाई किया है, एक करने के लिए आप परमिसिबल नहीं है, तो जिस कोर्स को करने के लिए आप परमिसिबल नहीं है उसकी फीस को ओनली जो रजिस्ट्रेशन चार्जेस है उसको डिडक्ट करके फुल रिफंड कर दिया जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट है कि आपका किसी कारण से एडमिशन रिजेक्ट या कैंसिल IGNOU के द्वारा कर दिया जाता है, क्यों अगर क्योंकि अगर आप मिनिमम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया फुलफिल नहीं करते हैं या फिर आप उसमें एडमिशन के लिए एलिजिबल नहीं हैं तो आपकी ओनली रजिस्ट्रेशन चार्जेस को डिडक्ट करके फुल प्रोग्राम फीस भी रिफंड कर दी जाएगी। इसके अलावा केस है कि अगर यूनिवर्सिटी किसी कारण से किसी कोर्स को क्लोज करती है तो फुल प्रोग्राम की फी इंक्लूडिंग रजिस्ट्रेशन फीस आपको रिफंड की जाती है। अब बात आती है स्टूडेंट्स जब कैंसिलेशन के लिए अप्लाई करते हैं तो क्या स्टेप्स फॉलो करने होंगे, कितनी फीस मिलेगी, कितने दिन तक स्टूडेंट्स एडमिशन कैंसिलेशन अप्लाई कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि एडमिशन कैंसिलेशन को अप्लाई करने के लिए आपको अपनी ऑफिशियल यानी कि सॉरी अपनी सेल्फ ईमेल आईडी से IGNOU के या तो अपने रीजनल सेंटर, जो आपके रीजनल सेंटर की ऑफिशियल ईमेल आईडी है, फॉर एग्जांपल अगर आपने कोलकाता रीजनल सेंटर में एडमिशन लेते हैं तो कोलकाता की वेबसाइट विजिट करिए और उसकी ईमेल आईडी है जैसे कि R C Kolkata at the rate IGNOU dot A C dot in, इस तरह ईमेल है रीजनल सेंटर वाइज, उस ईमेल पे आपको आवेदन करना होगा कंप्लीट डिटेल्स मेंशन करके कि मेरा एडमिशन कैंसिल किया जाए। वो आवेदन आप पहले अगर एडमिशन कंफर्मेशन से पहले कर देते हैं तो आपकी ओनली रजिस्ट्रेशन फ़ी को डिडक्ट करके फुल प्रोग्राम फ़ी रिफंड कर दी जाएगी। अब बात करते हैं अगर आपने एडमिशन कंफर्म होने के पंद्रह दिन बाद आवेदन किया है यानी कि विद इन फिफ्टीन डेज आवेदन किया है तो आपके पाँच सौ रुपये डिडक्ट किए जाएंगे, रजिस्ट्रेशन फीस भी नहीं रिफंड की जाएगी और बाकी बची हुई फीस आपकी रिफंड कर दी जाएगी।
अब बात आती है, आप नब्बे पंद्रह दिन के बाद और नब्बे दिन से पहले आवेदन करते हैं तो हज़ार रुपये आपके प्रोग्राम फीस से कटेंगे और जो रजिस्ट्रेशन फीस आपकी दी गई है वो भी आपकी डिडक्ट होगी, बाकी बची हुई प्रोग्राम फीस आपकी रिफंड होगी। अगर आप नब्बे दिन के बाद आवेदन करते हैं तो कोई भी रिफंड आपको नहीं दिया जाएगा। लेकिन प्रोसेस क्या अप्लाई करने का वो क्लियरली लिखा है और जब आप पंद्रह दिन काउंट करेंगे तो ये भी क्लैरिफाई कर दिया गया है कि आपका जिस दिन एडमिशन कंफर्म होता है उस दिन को एक्सक्लूड किया जाएगा, मतलब उसको काउंट नहीं किया जाएगा। और काउंटिंग, जब पीरियड की काउंटिंग होगी तो जिस दिन आप ऑफिस अपनी ईमेल आईडी से इग्नू के C S R C at the rate IGNOU dot A C dot in पे या तो आप डायरेक्टली आवेदन कर सकते हैं। इग्नू के स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन डिवीजन यानी कि ईमेल आईडी है C S R C at the rate IGNOU dot A C dot in, इस ईमेल आईडी पे आप आवेदन करते हैं C S R C at the rate IGNOU dot A C dot in पे आप आवेदन करते हैं, या फिर रीजनल सेंटर, दोनों में से किसी को भी कर सकते हैं, दोनों जगह पे भी कर सकते हैं। तो जिस दिन आपकी रिक्वेस्ट आती है उस डेट से दिन आपके काउंट होंगे जो फीस रिफंड की पॉलिसी के को इसमें लागू करने के लिए। आपका क्लियर लिखा पॉइंट नंबर फोर में कि क्या प्रोसेस है, जो मैंने आपको बताया वही प्रोसेस है। इसके अलावा लिखा है कि आपकी फीस आपके सेम अकाउंट या सेम डेबिट कार्ड या सेम क्रेडिट कार्ड में ही रिफंड की जाएगी। किसी कारणवश उसमें फेल हो रहा है तो स्टूडेंट्स को अपना account number with IFSC code IGNOU को प्रोवाइड करना होगा ईमेल के द्वारा, और इग्नू एनईएफटी के द्वारा उसमें पेमेंट करेगी। जो भी ये दिया गया है जनवरी 2023 एडमिशन सेशन से सभी लागू होंगे रूल्स। इसके अलावा जनवरी तेईस सेशन से दो सौ रुपये डेवलपमेंट फीस भी इग्नू के स्टूडेंट्स से एडमिशन के दौरान चार्ज की जा रही है, जो कि सेम जो इग्नू की मीटिंग हुई थी, ये नोटिफिकेशन जारी किया था एकेडमिक काउंसिल मीटिंग में, उसमें डिसाइड किया गया था। ऑफिशियल नोटिफिकेशन आपके सामने है, कंप्लीट प्रोसेस मैंने बता दिया आपको। इंपॉर्टेंट जो लिंक्स है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। तो इग्नू की ऑथेंटिक अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर प्रेस करना ना भूलें।